Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे planet killer asteroid 2022 AP7 के बारे में। लगभग डेढ़ किलोमीटर चौड़ा एक asteroid यानी उल्कापिंड पृथ्वी की राह में आने को है। यह कितना खतरनाक है, इसकी टक्कर से धरती पर जीवन खत्म होने की बात हो रही है। फिलहाल ये सूरज के पीछे छिपा हुआ है। पिछले आठ सालों में वैज्ञानिकों की नज़र में आए asteroid में सबसे बड़ा और खतरनाक है, इसीलिए ही इसे प्लेनेट किलर यानी कि ग्रहों का हत्यारा भी कहा जा रहा है। इसका साइंटिफिक नाम 2022 AP7 है। तो इस asteroid के बारे में विस्तार से बात करने से पहले हम बात करेंगे उल्कापिंड होते क्या हैं, यानी कि asteroid कहते किसे हैं। asteroid ग्रहों की तरह सूरज के चारों ओर घूमने वाली चट्टानें होती हैं। हालांकि ये ग्रहों के मुकाबले बहुत छोटे होते हैं। इन्हें प्लेनेटाइड या माइनर प्लैनेट्स भी कहा जाता है। asteroid कई बार ग्रहों के गुरुत्वाकर्षण से बंधकर उनके चंद्रमा बन जाते हैं और उनका चक्कर लगाने लगते हैं, जैसे जुपिटर के कुछ चंद्रमा। nasa के अनुसार asteroid हमारे सौर मंडल के बनने के दौरान बने थे। इनका आकार इतना छोटा होता है कि इन पर गुरुत्वाकर्षण यानी कि ग्रेविटी बहुत कम होती है। इसी वजह से ना ही इनका आकार गोल हो पाता है, ना ही इन पर कोई वातावरण होता है। कोई भी दो asteroid एक जैसे नहीं होते। अब तक लाखों asteroid का पता चल चुका है जिनके आकार सैकड़ों किलोमीटर से लेकर कुछ मीटर तक है। अगर ये सोचा जाए कि क्या asteroid धरती के लिए खतरनाक होते हैं और ये धरती के लिए खतरनाक क्यों होते हैं, तो सभी asteroid पृथ्वी के लिए खतरनाक नहीं होते हैं, क्योंकि ये सभी asteroid पृथ्वी के रास्ते में नहीं होते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार धरती के आसपास अलग-अलग आकार के करीब तीस हजार asteroids हैं। इनमें से एक किलोमीटर से ज़्यादा व्यास वाले asteroid 850 से ज़्यादा हैं। इन सबको नियर अर्थ ऑब्जेक्ट्स कहा जाता है। इनमें से किसी के भी धरती से अगले 100 साल में टकराने की आशंका नहीं है। ऐसे में अगर अचानक कोई ऐसे asteroid को खोज लिया जाता है तो वो अपने आकार के हिसाब से खतरनाक होगा। क्या पहले भी धरती से ये टकरा चुके हैं? ज़्यादातर asteroid बहुत छोटे होते हैं और वे पृथ्वी के वातावरण में आते ही उनके घर्षण से ख़त्म हो जाते हैं और इसके बारे में हमें पता भी नहीं चल पाता। लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जिनके गिरने से कई बड़े गड्ढे तक बन जाते हैं।
माना जाता है कि करोड़ों साल पहले पृथ्वी पर से डायनासोर का खात्मा भी asteroid यानी कि क्षुद्र ग्रहों के टकराने की वजह से ही हुआ था। यानी एक भारी भरकम क्षुद्र ग्रह के टकराने से विशालकाय डायनासोर लुप्त हो सकते हैं, तो फिर एक दूसरी टक्कर से पृथ्वी पर जीवन भी नष्ट हो सकता है। इसके कुछ एग्जाम्पल हैं। महाराष्ट्र में asteroid गिरने से लोनार लेक बन गई थी। महाराष्ट्र के बुल्डाना जिले में पाँच लाख सत्तर हजार साल पहले asteroid के गिरने से ही एक 490 फीट गहरा गड्ढा बन गया था। इसे लोनार क्रेटर के नाम से जाना जाता है। यह 1.13 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला हुआ है। अब यहाँ पर झील बन गई है जिसे लोनार लेक कहते हैं। दूसरा एग्जाम्पल रूस का है। टुंगुस्का में 8 करोड़ पेड़ नष्ट हो गए थे। 30 जून 1908 को साइबेरिया के टुंगुस्का में एक क्षुद्र ग्रह धरती से टकराने से पहले जलकर नष्ट हो गया था। इसकी वजह से करीब 100 मीटर बड़ा आग का गोला बन गया था, जिसकी चपेट में आकर 8 करोड़ पेड़ नष्ट हो गए थे। रूस में ही चेल्याबिंस्क में asteroid के शॉक वेव से 1 लाख खिड़कियों के शीशे टूट गए थे। 15 फरवरी 2013 को रूस के चेल्याबिंस्क में एक asteroid टकराया था। हालांकि यह पृथ्वी से 24 किलोमीटर पहले ही नष्ट हो गया था। 5 मंजिली बिल्डिंग जितने बड़े इस asteroid से 550 किलोटन विस्फोटक हुआ था और इससे एक शॉक वेव पैदा हो गया था। इस दौरान 1 लाख खिड़कियों में लगे शीशे टूट गए थे। इस दौरान 1000 से अधिक लोग घायल हो गए थे, जबकि अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा में जो परमाणु बम गिराया था वो 15 किलोटन का था, यानी चेल्याबिंस्क में जो asteroid टकराया था वो हिरोशिमा से 36 गुना ज़्यादा ताकतवर था। तो ये कहना यहाँ पर उचित होगा कि ये बहुत भारी नुकसान भी कर सकता है। वैज्ञानिकों ने अब कौन सा asteroid खोजा है जिससे हम इतने डरे हुए हैं? कई देशों के वैज्ञानिकों की एक टीम ने सूरज के पीछे छिपे 3 asteroid तलाशे हैं। इनमें से एक प्लेनेट किलर कहा जा रहा है। यह अंतरिक्ष के उन इलाकों में है जहां सूरज बहुत तेज चमकता है। इसी वजह से वहां किसी भी चीज को देखना मुश्किल है। यह asteroid पिछले 8 सालों में खोजा गया सबसे बड़ा चट्टानी ऑब्जेक्ट है, जो काफी खतरनाक है। 31 अक्टूबर को यह रिसर्च द एस्ट्रोनॉमिकल जर्नल में पब्लिश हुई थी। लैटिन अमेरिकी देश चिली के विक्टर एम ब्लांको टेलीस्कोप में डार्क मैटर की स्टडी के लिए इस्तेमाल होने वाले हाईटेक इक्विपमेंट की मदद से इस प्लेनेट किलर को देखा गया था, यानी कि इस asteroid को देखा गया था। इसे देखने के लिए वैज्ञानिकों को सूर्यास्त के समय हर रोज सिर्फ 2 से 10 मिनट का समय मिलता था। केवल इसी दौरान सूरज की रोशनी बहुत हल्की रहती थी।
ये जो नया asteroid मिला है उसको प्लेनेट किलर क्यों कहा जा रहा है? तो अंतरिक्ष वैज्ञानिक स्कॉट शेपर्ड कहते हैं कि यदि इस asteroid की धरती से टक्कर हो जाती है तो इसके विनाशकारी नतीजे होंगे। शेपर्ड बताते हैं कि asteroid के टक्कर से इतनी धूल उड़ेगी कि धरती पर सूरज की रोशनी नहीं पहुंचेगी। धीरे धीरे पृथ्वी पर इतनी ठंड हो जाएगी कि जीवन बचाना मुश्किल हो जाएगा। वॉशिंगटन के कार्नेगी इंस्टीट्यूट फॉर साइंस के अंतरिक्ष विज्ञानी स्कॉट शेपर्ड इस रिसर्च के प्रमुख ऑथर हैं। शेपर्ड कहते हैं कि 2022 AP7 का रास्ता पृथ्वी की ऑर्बिट से गुजरता है, जो इसे खतरनाक killer asteroid बनाता है। शेपर्ड का कहना है कि यूं तो अगली सदी तक इसके टकराने की संभावना है, लेकिन शेपर्ड कहते हैं कि कई ग्रहों का गुरुत्वाकर्षण खेल को बिगाड़ सकता है और ऐसे asteroid का रास्ता बदल सकता है। ऐसे में लंबे समय के लिए सुरक्षा की गारंटी नहीं दी जा सकती। अब यहाँ पर ये सवाल उठता है कि क्या ये धरती से टकराता है तो इसको टकराने से पहले ही रोका जा सकता है क्या? यदि हम किसी asteroid का पता पहले से लगा लें तो हमें इससे बचने के लिए थोड़ा वक्त मिल जाता है। इस तरह के asteroid से बचने के लिए कोई अंतरिक्ष यान इसकी तरफ भेजा जा सकता है जो इससे टकराकर अंतरिक्ष में ही इसको ख़त्म कर दे या उसका रास्ता बदल दे। यदि समय कम हो तो कोई बम भी इस asteroid पर फेंका जा सकता है। सितंबर 2022 के आखिर में nasa ने प्रयोग के तौर पर एक asteroid को अपने यान डार्ट यानी डबल asteroid रीडायरेक्शन टेस्ट से टक्कर मारी थी। इस टक्कर को प्लेनेटरी डिफेंस टेस्ट नाम दिया गया था। इसके जरिए वैज्ञानिक यह परखना चाहते थे कि भविष्य में धरती के लिए खतरा बनने वाले asteroid का रास्ता किस तरह से बदला जा सकता है। ये प्रयोग काफ़ी हद तक सफल भी हुआ था, तो इस तरह के प्रयोग भविष्य में धरती को asteroid से बचाने में मदद कर सकते हैं। इसके साथ ही आज का हमारा टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.